फाइनली NEET 2020 एग्ज़ाम का रिज़ल्ट आ चुका है और जो एक्सपेक्टेड था कि कट ऑफ बढ़ेगा और वो तो हुआ, लेकिन इतना भी नहीं सोचा था कि कट ऑफ बहुत ज़्यादा बढ़ जाएगा। मतलब अब जिनके 600 नंबर आ रहे हैं उनका भी सिलेक्शन नहीं होगा। ये डेफिनेटली है ऑल इंडिया कोटा से जिनके 600 नंबर आ रहे हैं उनका सिलेक्शन नहीं होगा। जिनके 608 मार्क्स हैं, जिनके 608 मार्क्स हैं, अभी कुछ मार्कशीट सामने आई हैं, उनके 16,000 से भी बाहर रैंक है। और आपको मालूम है कि 16,000 पर सिलेक्शन नहीं होता है ऑल इंडिया कोटे से। और अगर वो राजस्थान, हरियाणा, दिल्ली और भी जो हाई कट ऑफ वाले एरिया से हैं तो वहाँ पर उनका स्टेट से भी सिलेक्शन नहीं होगा। इसका मतलब ये है कि 608 नंबर वाला बच्चा भी अगले साल एग्ज़ाम फिर से देगा या फिर वो दूसरा जो कोर्स है उसके अंदर एडमिशन लेगा। अगर आप Marks vs Rank की बात करें तो बहुत ही घटिया चीज़ हुई है। अगर हमारे पास कुछ मार्कशीट सामने है, जैसे कि 620 नंबर आ रहे हैं, वहाँ पर रैंक है 11,556। आप सोचिए 620 नंबर, दो साल पहले, तीन साल पहले 620 के अंदर आप 2000 के अंदर रैंक होती थी आपकी, अब आप 10,000 के अंदर भी नहीं हो टॉप ऑल इंडिया कोटे के अंदर, ठीक है, या फिर ऑल इंडिया रैंक कह सकते हो आप। पाँच सौ चौरानवे नंबर, 594, वहाँ पर आपकी रैंक बनती है 22,681, ठीक है, इतना आप पीछे, मतलब आप सोचिए पिछले साल इस रैंक पर सिलेक्शन हुआ, इस नंबर पर सिलेक्शन हुआ था। फिर है 608 नंबर, उसकी रैंक है 16,110। अब सोचिए 16,110 पर सिलेक्शन तो कैसे होगा, मतलब 608 वाले का सिलेक्शन जो है वो नहीं हो सकता। अब अगर हम पीछे जाएं तो देखिए 502 नंबर, 502 मतलब यहाँ पर देखिए एक मतलब 500 नंबर का मार्क होता है। अगर आज से 3 से 4 साल पहले बात करें तो लोग कहते थे कि 500 लाइए आपका सिलेक्शन हो जाएगा, लेकिन 502 नंबर पर आपको मिला है 84,534 रैंक। मतलब जिसकी एसटी कैटेगरी होगी, एसटी, उसको भी अब 500 से नीचे कुछ नहीं मिलेगा। इसका मतलब उसको भी 500 से ऊपर लाना पड़ेगा। एक टाइम था कि उनका 380 पे भी हो जाता था। अब कट ऑफ जो है इस तरीके से विकराल रूप ले लेंगे, बहुत बड़ा रूप ले लेंगे, इसकी आशंका थी नहीं, लेकिन इसके पीछे जिम्मेदार सरकार है, क्योंकि उन्होंने अच्छी तरह से मैनेज नहीं किया। उनको मालूम होना चाहिए था कि बच्चे जो हैं दिन पर दिन बढ़ते जा रहे हैं, बच्चों का जो मूव है, ठीक है, उनका जो मूड है वो बायोलॉजी की तरफ बढ़ रहा है, बच्चे साइंस बायो ज़्यादा ले रहे हैं because यहाँ पर वो अपना जो करियर है उसको सिक्योर समझते हैं, बच्चे डॉक्टर बनना चाहते हैं। और ऐसे में जो देश के अंदर डॉक्टर की कमी जो है पहले से ही बहुत सारी है, और गवर्नमेंट जो है मेडिकल कॉलेज के अंदर इतना इन्वेस्टमेंट नहीं कर पा रही है, जितने उन सीटें बढ़ानी चाहिए उतनी सीटें नहीं हैं। अगर हमारे पास बहुत सारे मेडिकल कॉलेज होते या फिर इतने होते कि हम आसानी से जिसकी रैंक 20,000, 25,000 या फिर 30,000 है उसको भी एक अच्छी सी सीट दे पाते गवर्नमेंट की, तो कुछ अलग बात होती। लेकिन रियलिटी ये है कि 13,000 के अंदर अंदर जिसकी रैंक होगी उसको ऑल इंडिया से मिलने के चांसेस हैं। हाँ, अभी इस बार एम्स हैं तो कह सकते हैं कि तेरह साढ़े तेरह के पास आपको कॉलेज मिल सकता है। लेकिन आप सोचिए कि जिसके नंबर 600 प्लस हैं, जिसके नंबर 600 प्लस है उसकी रैंक 17,000 से भी बाहर है। सो, अभी के लिए देखिए ये सब कुछ कट ऑफ आई है। रिजल्ट जो है बहुत सारे बच्चों का जो है, मैं मानता हूँ कि आपका अगर नहीं निकल रहा होगा because server जो है बार बार डाउन होता है। आप नीट की जो मेन वेबसाइट है, नीट की मेन वेबसाइट के ऊपर आप चेक मत कीजिए। एक वेबसाइट है एन टी ए रिजल्ट की जो है, N T result dot nic dot in की शायद है, वहाँ पर आप ट्राई कीजिए, वहाँ पर आपका जो रिजल्ट है वो आपको इमीडिएटली मिल जाएगा, ठीक है। सर्वर ऊपर नीचे हो सकता है, फिर से आपको रिफ्रेश कर सकते हो, कैप्चा जो है एक दो बार भर देना, ठीक है। आपका वहाँ पर रोल नंबर मांगा जाएगा, आपकी डेट ऑफ बर्थ होगी और फिर आप कैप्चा फिल करके अपना रिजल्ट देख सकते हैं। इमीडिएटली आपका रिजल्ट जो है सामने आ जाएगा। 564 वो चालीस हज़ार के आसपास पहुँच चुका है। तो आप सोचिए कि क्या हम किस तरफ जा रहे हैं। ये कंपटीशन नहीं है, ये कंपटीशन से भी बढ़कर बहुत ही बड़ी चीज़ हो चुकी है। बिकॉज यहाँ पर आज का जो रिज़ल्ट है, आज का जो रिज़ल्ट है वो काफ़ी बच्चों को तोड़ेगा। हमने पिछले तीन चार पाँच महीनों से बात की है सुशांत सिंह की, मीडिया ने पूरी तरह से कवर किया है, लेकिन कोई बात करता है इस चीज़ की, बिकॉज हमने पहले देखी है डीओ की जो कट ऑफ गई है वो कितनी हाई ऊपर गई है। उसके बाद में अगर हम इस मेडिकल फील्ड की बात करें, ये हर वर्ष यही होता है बच्चों के साथ में। जिस अगर हम 2017 से लगा कर देखें तो जो कट ऑफ का बढ़ने का जो सिलसिला है वो बढ़ता ही जा रहा है। और अगर स्टेट्स की बात करें, हम राजस्थान की बात करें, दिल्ली की बात करें, हरियाणा की बात करें, उसके बाद में केरला की बात करें और और भी स्टेट्स हैं, अगर बिहार की बात करें, अब उत्तर प्रदेश की बात करें, तो यहाँ पर कट ऑफ बहुत ज़्यादा जाएगा, बहुत ज़्यादा जाएगा। यूपी में थोड़ा सा नीचे हो सकता है, हो सकता है मे बी, बट थोड़ा सा नीचे का मतलब ये नहीं है कि आपको 600 से कम पे सीट जो है वो सेफ़ है। अब आपको बहुत ज़्यादा मार्क्स लाने पड़ेंगे तभी आपका सिलेक्शन हो पाएगा। 600 प्लस जो है, 600 प्लस जो है, कभी ड्रीम हुआ करता था, आज आपको कट ऑफ भी उससे ऊपर जाते हुए दिखाई दे रही है।